हेलो फ्रेंट्स, वेलकम टू माई चैनल और आज हम अंबर घी का रिव्यू करेंगे ये घी मैंने देवाख से मंगाया है जो की मत्वदेश में एक जिला है और ये घी एक मालवी नाम की गाये के दूद से बना है मालवी गाये को हम महादेव पुरी और मंधनी के नाम से भी जानते हैं ये सफेद और या फिक ग्रे कलर का होता है और इसका जो दूद होता है उस दूद में जो वसा की मात्रा है फैट की मात्रा है वो 4.3 परतिश्च पाई गई है मालवी काये का उरिजिन मात्र पतेश के मालवा छदर से होता है जिसमें इंदर, देवस और जो जिले हैं इस छदर के वो आते हैं इस घी को मैंने अगरसेंट ट्रेडिंग कंपनी से बलाया है जो कि देवस में सित है मत्र पतेश में ये इनका अपना ही फार्म हाउस है और जैसा कि मैंने देखा इनकी अपनी वेबसाइट भी बनी वी है अंबर्मिल्क आप देखिएगा अंबर्मिल्क.com और ये वहाँ पे अपने फार्म से ही दूद को देवस या और आसपास के इलाखों को में सप्लाई करते हैं अब तक मैंने आपको थार पारकर, गिर, कंक्रेज, राठी इन गायों के घी का वर्णन किया था तो आज हम एक दूसरी टाइप की देशी गाये काम आज हम रिव्यू कर रहे हैं यह घी की जो कीमत है इसको कीमत 1100 रुपए है और मैंने इसको सेल के दोरान लिया था SGFC का कार्ड यूज करके 10 पर्सर का मुझे डिसकाउंट मिला था तो यह घी आया है और यह घी प्लास्टिक बोटल में है माकी जो मैंने घी का रिव्यू किया था वह कोई भी घी प्लास्टिक बोटल में नहीं था यहीं एक घी है जो प्लास्टिक बोटल में आया है आई हम इसको खोलते हैं जिनकी पैकिंग टेप चुपका हुआ है यह मैं इनका पहला ग्रहां को यह नहीं नँदस्किया थे तो इनकां और किया था उसके लगभव एक डॉट कॉम में यह खुल गया है अब बॉटल में क्या-क्या लिखा हुआ है बॉटल में एक तो इनके सौ ग्राम की घी में क्या-क्या चीजें होती हो लिखी गई है जो की बहुत जरूरी है इन्होंने अपनी वेफसाइट दे रखी है साती साथ FSS AI नंबर दिया हुआ है और यह बाकी कीमत जो है आपको बॉटल के पीछे मिल जाएंगी 1100 रुपए है और यह कब बनाओना अंबर 18 की बैकिंग है यह लगबक तीन महें पुराना है घी लगबक एक साल तक चलता है विससे देशी की कभी खराब नहीं होता है जिनका ब्रांड है अंबर मिल्क कि यहनोंने सील कर रखा है पूरा सील बंद कि इसको में खोलते हैं कि लगणों में इस समय जो टंपरेचर है वो लगबक 18 डिग्री संटीगेट है और 18 डिग्री संटीगेट में जो घी होता है वो सेमी जल फर्म में होता है आप देख रहे हैं जो कलर है इसका वो हलका पीला है जो की राठी काउ से के करीब है गिर थार पारकर और कंक्रेज जो काउ है उनका जो घी है वो लगबक पीला होता है यह पीला कम सफेद रंग का घी है आई सो खाके देखते हैं बुर निकाल लेते हैं कि कि अच्छा है यह अपने अप मेल्ट कर गया गी की तोड़ी प्रशान पहचान होती है अगर आप इसको अपने मूँ में अक्टेंगे तो यह खता पिखल जाएगा और टेस्ट में आपको ताकी सी महसूस होगी तो यह मेरा आज का रिव्यू था अंबर के देशी गाय के घीका जो की मालवी नाम की गाय से बनी है अगर यह वीडियो आपको पसंद आए इसको लाइक करिएगा अपने दोस्तों की भी शेयर करिएगा और ऐसे रिव्यूस को जानने के लिए हम इस चैनल को सब्सक्राइब करिए धन्यवाद